Hi friend, welcome to my channel SK Sonu Tech World. Friend, इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको JP University chhapra स्नातक पार्ट वन सेशन उन्नीस बाईस डेट शीट समझाने की कोशिश कर रहा हूं स्टेप बाय स्टेप, क्योंकि बहुत से छात्रों का लगातार कमेंट आया कि सर मैं पहले बार एग्जाम दे रहा हूं, डेट शीट समझ में नहीं आ रहा है, थोड़ा समझा दीजिए। चलिए मैं आपको स्टेप बाय स्टेप समझाने की कोशिश कर रहा हूं। कृपया वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को दबा दें ताकि आने वाली और जानकारी आपको सबसे पहले मिले। चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। देखिए फ्रेंड, आप यहाँ देख सकते हैं जयप्रकाश यूनिवर्सिटी छपरा का ये ऑफिशियल डेट शीट है। आप लोग यहाँ देख सकते हैं programme of TDC part one session उन्नीस बाईस art science and commerce honours examination 2020। देखिए फ्रेंड, मैं आपको केवल ऑनर्स पेपर के बारे में इस वीडियो में बताऊंगा कि आपका एग्जाम कब कब है और प्रोग्राम को यानी कि डेट शीट को कैसे देखते हैं। चलिए फ्रेंड, आप लोग यहाँ देख सकते हैं TDC part one art science commerce honours examination 2020, the subject are divided in six group, यानी कि आपका जो है जो भी सब्जेक्ट है उसको छः ग्रुप में डिवाइड किया गया है। आप यहाँ सबसे पहले देखेंगे ग्रुप ए में कौन कौन सा सब्जेक्ट है। ग्रुप ए में सब्जेक्ट है history, geography, Bhojpuri and A I H and C. Group B में है zoology, psychology and I F F. Group C में है mathematics, Hindi, music, sociology and philosophy. Group D में है political science, accounts, Urdu and Sanskrit. Group E में है chemistry, economics, rural economics and home science. Group F में है फिजिक्स, बॉटनी एंड इंग्लिश। जो भी सब्जेक्ट है आपका छह ग्रुप में डिवाइड कर दिया गया है, जैसा कि मैं आपको बता चुका हूं। उसके आगे हम लोग बढ़ेंगे और देखेंगे डेट वाइज डेट। आपको यहाँ दिख रहा होगा कि आपका जो एग्जाम है दो शिफ्ट में होने वाला है। पहला शिफ्ट है नौ तीस ए एम से लेकर बारह तीस पी एम तक तथा सेकंड शिफ्ट है एक तीस पी एम से लेकर चार तीस पी एम तक। उसके बाद हम लोग यहाँ देखते हैं डेट वाइज डेट। आप यहाँ देख सकते हैं इकतीस दस दो हज़ार इक्कीस और यहाँ संडे लिखा हुआ है। बहुत लोगों के एक कंफ्यूजन हो रहा होगा कि संडे को एग्जाम होगा कि नहीं होगा, तो आप लोग सस्पिशन को छोड़ दीजिए, आपका एग्जाम होगा, ये निश्चिंत रहिए, क्योंकि ये एग्जाम है, एग्जाम में संडे कोई वैल्यू नहीं रखता है। चलिए आप यहाँ देख सकते हैं इकतीस दस दो हज़ार इक्कीस को ग्रुप ए का सब्जेक्ट है यानी कि पेपर वन। अब आप यहाँ देखेंगे ग्रुप ए में है history, geography, Bhojpuri and A I H and C. इन सभी का ऑनर्स पेपर वन होगा इकतीस दस दो हज़ार इक्कीस को फर्स्ट शिफ्ट में। उसके बाद उसके आगे हम लोग देखेंगे इकतीस दस दो हज़ार इक्कीस को सेकंड शिफ्ट में ग्रुप बी का पेपर पेपर वन। यहाँ देख सकते हैं ग्रुप बी में कौन कौन सा सब्जेक्ट है, zoology, psychology and A I F. आप लोग यहाँ देख सकते हैं इन सभी का पेपर होगा यानी कि पेपर वन ग्रुप बी का इकतीस दस दो हज़ार इक्कीस को। उसके आगे हम लोग देखेंगे एक ग्यारह दो हज़ार इक्कीस को ग्रुप सी का पेपर पेपर वन। अब आप लोग यहाँ देखेंगे ग्रुप सी में कौन कौन सा पेपर है, mathematics, Hindi, music, sociology and philosophy. इन लोगों का पेपर वन होगा एक ग्यारह दो हज़ार इक्कीस को फर्स्ट शिफ्ट में। उसके बाद है एक ग्यारह दो हज़ार इक्कीस को सेकंड शिफ्ट में ग्रुप डी का पेपर पेपर वन। आप लोग यहाँ देख सकते हैं ग्रुप डी में कौन कौन सा पेपर है, political science, accounts, Urdu and Sanskrit. उसके बाद दो ग्यारह दो हज़ार इक्कीस को फर्स्ट शिफ्ट में ग्रुप ई का पेपर पेपर वन। आप यहाँ देख सकते हैं ग्रुप ई का पेपर है chemistry, economics, rural economics and home science. उसके बाद दो ग्यारह दो हज़ार इक्कीस को सेकंड शिफ्ट में ग्रुप एफ का पेपर पेपर वन। आप यहाँ देख सकते हैं ग्रुप एफ में है फिजिक्स, बॉटनी एंड इंग्लिश। उसके बाद हम लोग उसके आगे बढ़ेंगे और देखेंगे, यहाँ आप देख सकते हैं तेरह ग्यारह दो हज़ार इक्कीस को फर्स्ट शिफ्ट में ग्रुप ए का पेपर पेपर टू तथा सेकंड शिफ्ट में तेरह ग्यारह दो हज़ार इक्कीस को ग्रुप बी का पेपर पेपर टू। उसके बाद है चौदह ग्यारह दो हज़ार इक्कीस को फर्स्ट शिफ्ट में ग्रुप सी का पेपर पेपर टू तथा चौदह ग्यारह दो हज़ार इक्कीस को सेकंड शिफ्ट में ग्रुप डी का पेपर पेपर टू। उसके बाद है पंद्रह ग्यारह दो हज़ार इक्कीस को फर्स्ट शिफ्ट में ग्रुप ई का पेपर पेपर टू तथा पंद्रह ग्यारह दो हज़ार इक्कीस को सेकंड शिफ्ट में ग्रुप एफ का पेपर पेपर टू। तो फ्रेंड इस तरह से आप लोग आसानी से समझ गए होंगे कि आपका एग्जाम कब कब है, क्योंकि मैं आपको डेट वाइज डेट और शिफ्ट वाइज शिफ्ट एक एक करके बता दिया हूँ। बहुत लोगों को ये भी कंफ्यूजन हो रहा होगा कि पेपर वन पेपर टू क्या होता है। चलिए इसको हम लोग समझ लेते हैं।
पार्ट वन में आप सभी को मालूम है कि 500 नंबर का आपका एग्जाम होता है, जिसमें आपका 200 नंबर का आपका जो ऑनर्स पेपर जो आप लिए होंगे वो होता है, तथा 100-100 नंबर का आपका सब्सिडरी पेपर होता है जो आप लिए होंगे, तथा 100 नंबर का आपका जनरल सब्जेक्ट होता है, चाहे आप हिंदी लिए हो, चाहे आप इंग्लिश लिए हो, चाहे 50 का हिंदी हो, चाहे 50 का इंग्लिश हो। तो इस तरह से आप लोग समझ गए होंगे। तो फ्रेंड आपको मैं स्टेप बाय स्टेप एक एक करके वो सारी जानकारी दे दिया हूं ताकि आपको समझने में कोई कठिनाई नहीं होगी। फ्रेंड आप लोग एग्जाम देने जाएं, अच्छे से डेट शीट को देखकर ही एग्जाम देने जाएं ताकि आपका एग्जाम नहीं छूटे, क्योंकि आप सभी को मालूम है कि कितना तपस्या करने के बाद आपका डेट शीट आया है। आप लोग समझ सकते हैं कि आपका एग्जाम कब होना चाहिए और कब एग्जाम आपका हो रहा है। फ्रेंड आप लोग एक बार मैं फिर कहूँगा, डेट शीट को देखकर ही जाएं, अच्छा से तैयारी करके ही जाएं। आप लोग क्वेश्चन को देख लें, रिवाइज कर लें, उसके बाद ही एग्जाम देने जाएं। आप सभी का एग्जाम यानी कि कल से इकतीस दस दो हज़ार इक्कीस से शुरू हो रहा है। इकतीस दस दो हज़ार इक्कीस को संडे है, उससे कोई आपको मतलब नहीं है, आपका एग्जाम उस दिन होगा, इसके बारे में आप लोग कंफर्म रहें। आप सभी के एग्जाम के लिए बेस्ट ऑफ लक, अच्छा से करें, पास हो जाए, यही मेरी आप सभी के साथ शुभकामना है। जय हिंद।